आज हम आपको कहानी सुना रहे हैं रानी दुर्गावती के बारे में, जो महोबा के प्रसिद्ध चंदेल वंश की वंशज और गढ़ा-कटंगा के गोंड साम्राज्य की रानी थी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।
ये कहानी वीर रानी दुर्गावती की है, जो महोबा के प्रसिद्ध चंदेल वंश की वंशज और गढ़ा कटगा के गोंड साम्राज्य की रानी थी। रानी दुर्गावती का जन्म 5 अक्टूबर 1524 को उत्तर प्रदेश के बांद्रा जिले में कालिंजर के राजा कीर्तिसिंह चंदेल के यहाँ हुआ। रानी दुर्गावती कालिंजर के राजा कीर्तिसिंह चंदेल की एकमात्र संतान थी। दुर्गाष्टमी पर जन्म के कारण उनका नाम दुर्गावती रखा गया। नाम के अनुरूप ही तेज, साहस, शौर्य और सुंदरता के कारण इनकी प्रसिद्धि सब ओर फैल गई। इनके पिता चंदेल वंश के सबसे बड़े शासक थे। ये मुख्य रूप से कुछ बातों के लिए बहुत प्रसिद्ध थे। ये उन भारतीय शासकों में से एक थे जिन्होंने महमूद गजनी को युद्ध में खदेड़ा। वे खजुराहों के विश्व प्रसिद्ध मंदिरों जो कि मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है को बनवाए थे। 18 साल की उम्र में गढ़ा कटगा के गोंड राजा संग्राम शाह के बेटे दलपत शाह से उनकी शादी हुई, जिससे दो शाही परिवारों के बीच गठबंधन मजबूत हुआ। 1545 में रानी दुर्गावती ने बेटे को जन्म दिया और नाम रखा वीर नारायण। पाँच साल बाद यानी 1550 में उनके पति दलपत शाह की मौत हो गई। अब रानी दुर्गावती के पास साम्राज्य को संभालने और बेटे की परवरिश करने की जिम्मेदारियां थीं। रानी दुर्गावती ने वीर नारायण को सिंहासन पर बिठाया और साम्राज्य की कमान खुद संभाली। आधार कायस्थ और मान ब्राह्मण के दो सक्षम मंत्री थे, जिनकी सहायता से रानी दुर्गावती ने राज्य का प्रशासन किया और उसे इतना समृद्ध कर दिया कि लोग सोने के सिक्के और हाथी देकर कर चुकाने लगे। उन्होंने अपने लोगों की सुविधा के लिए रानी ताल, चेरी ताल और आधार ताल जैसे जलाशयों का निर्माण किया। वे शिक्षा और ज्ञान को प्रोत्साहित करती थी। उन्होंने राज्य की सीमाओं को मजबूत किया। उनके पास बीस हजार घुड़सवारों, एक हजार युद्ध में लड़ने वाले हाथियों और एक बड़ी पैदल सेना थी। पंद्रह में अकबर ने मालवा को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। यह वो दौर था जब अकबर तेजी से अपनी सल्तनत का विस्तार कर रहे थे। अब अकबर की नज़र गोंडवाना पर भी थी। पंद्रह में मुगल गवर्नर आसफ खान ने गोंडवाना पर हमला किया। मुगल के मुकाबले छोटी सेना रहते हुए भी रानी दुर्गावती ने मोर्चा संभाला। अपनी रणनीति के तहत दुश्मनों पर हमला किया और पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। मुगल गवर्नर आसफ खान का असली मकसद गुप्तचरों के जरिए उनकी सेना और खजाने की जानकारी जुटाना था। जल्द ही उसने सीमावर्ती गांवों पर छापे मारना शुरू कर दिया और अंत में पंद्रह में उसके राज्य पर पूरी तरह से हमला किया। रानी दुर्गावती की मुगलों के साथ तीन बार जंग हुई। आखिर जंग में मुगलों को खदेड़ते हुए उन्हें तीर लग गया। जब उन्हें लगा कि अब जीतना संभव नहीं है तो अपने मंत्री से उनकी जान लेने को कहा। जब मंत्री ने ऐसा नहीं किया तो उन्होंने कटार निकाली और सीने में उतार दी। 24 जून पंद्रह को वो वीरगति को प्राप्त हो गई। रानी दुर्गावती ने बड़े साहस और कुशल नेतृत्व से मुगल साम्राज्य की ताकत का सामना किया। उन्होंने अपने समय की कई अन्य महिलाओं की तरह दुश्मन के हाथों में पड़ने के बजाय मौत को गले लगाना स्वीकार किया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।